जय श्री कृष्ण। आज हम बनाएँगे Bina lahsun pyaj ka चटपटा masaledar paneer. ये बहुत ही टेस्टी बनकर तैयार होता है और बहुत ही आसान है। अगर आपको मेरी रेसिपी पसंद आए तो मेरे वीडियो को लाइक करिएगा, चैनल को सब्सक्राइब करिएगा। तो चलिए शुरू करते हैं। इसके लिए लिया है पनीर, इसमें डालेंगे गरम मसाला, थोड़ा सा चाट मसाला, छोला मसाला, कश्मीरी लाल मिर्च, इससे कलर बहुत अच्छा आएगा, थोड़ी सी कसूरी मेथी, आधा नींबू का रस। अब इसमें डालेंगे पानी निकला हुआ दही। दही बहुत खट्टा नहीं होना चाहिए। दो से तीन बड़े चम्मच दही लिया है, थोड़ा सा नमक। अब इन सारे मसालों को अच्छे से मिक्स कर लेंगे और मिक्स करके हम आधे घंटे के लिए इसे छोड़ देंगे। देखिए इस तरह से अच्छे से इसे मिक्स करना है कि सारे मसाले पनीर में अच्छे से मिक्स हो जाएं। अब हम लेंगे तीन मीडियम साइज़ के टमाटर, हरी मिर्ची, थोड़ी सी अदरक और थोड़े से काजू। इन सबको हम मिक्सी के जार में पीस लेंगे। अब एक कढ़ाई में लेंगे सरसों का तेल, इसमें डालेंगे तेज पत्ता, जीरा। जीरा होने के बाद इसमें डालेंगे कसूरी मेथी और एक बड़ा चम्मच बेसन। और बेसन को तब तक भूनेंगे जब तक उससे खुशबू ना आने लगे और उसका कलर ना चेंज हो जाए। जब बेसन का कलर चेंज हो जाएगा, हल्का सा रेड हो जाएगा, तब हम इसमें डालेंगे कुटे हुए छोटी इलायची, बड़ी इलायची, दालचीनी, तेज़पत्ता, लौंग, काली मिर्च। अब इसमें डालेंगे चाट मसाला, गरम मसाला, थोड़ी सी हल्दी। अब इन सबको अच्छे से मिक्स करेंगे। सारे खड़े गरम मसाले हमने पीस कर लिए हैं ताकि मुंह में ना आए। अब इन सारे मसालों को अच्छे से स्लो फ्लेम में एक से दो मिनट भून लेंगे। फिर इसमें डालेंगे टमाटर और काजू का पेस्ट जो हमने पीसा था। टमाटर के पेस्ट को डालकर गैस को थोड़ा तेज़ कर लेंगे और इसे अच्छे से फ्राई करेंगे चलाते हुए। जब तक हमारा मसाला तेल नहीं छोड़ देता है तब तक इसे पकाना है। इसमें डालेंगे थोड़ी सी कश्मीरी लाल मिर्च, इससे कलर अच्छा आएगा सब्जी का।
अब लगातार इसे हम चलाते हुए भूनेंगे। गैस को मीडियम रखा है। मसालों को तब तक भूनेंगे जब तक ये कढ़ाई नहीं छोड़ देगा। मसालों में हमने काजू डाला है। जब सारे मसाले कढ़ाई छोड़ दें तब समझ लीजिए कि काजू पक चुका है। अब इसमें हम डालेंगे दो चम्मच देसी घी। इससे टेस्ट अच्छा आएगा और मसाले हमारा जल्दी तेल छोड़ेंगे। मसाले अच्छे से पक जाएँगे, ऊपर से घी ज़रूर डालिएगा। अब इसमें हम थोड़ा सा डालेंगे नमक। नमक डालकर अच्छे से इसे फिर से हमें चलाना है। देखिए मसाले ने कढ़ाई छोड़ दी है, इसका मतलब हमारा मसाला अच्छे से पक चुका है। अब इसमें हम डालेंगे पनीर, जो हमने दही के साथ मिक्स करके रखा था। पनीर को डालकर हम अच्छे से इसे एक से दो मिनट अच्छे से फ्राई करना है इसे मसालों के साथ, क्योंकि जो पनीर में हमने मसाले डाले हैं दही के साथ वो भी इसमें पक जाएँगे। इसे भी हमें लगातार चलाते हुए फ्राई करना है। दो मिनट पनीर को अच्छे से फ्राई करने के बाद इसमें हम डालेंगे गर्म पानी। इसे थोड़ा सा गर्म पानी इसमें डालेंगे और इसे एक से दो मिनट और पकाएँगे। एक से दो मिनट ही पकाना है, वरना पनीर टाइट हो जाएगा। और एक से दो मिनट में ही ये तेल ऊपर आ जाएगा हमारा। दो मिनट के बाद इसमें हम ऊपर से डाल देंगे हरा धनिया। बस ये हमारा पनीर बनकर तैयार है। हरे धनिया को भी अच्छे से मिक्स कर लेंगे। Paneer ki sabji हमारी बनकर बिल्कुल तैयार है। देखिए सब्जी में ऊपर तेल आ चुका है। ये देखिए सब्जी बनकर तैयार है। बहुत ही चटपटी, बहुत ही टेस्टी बनी है। आप ये ज़रूर ट्राई करिएगा। अगर आपको मेरी रेसिपी पसंद आए तो मेरे वीडियो को लाइक करिएगा, चैनल को सब्सक्राइब करिएगा। Thank you.